Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि करवा चौथ वाले दिन भूल कर भी महिलाओं को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। सुहागिन महिलाओं का बड़ा पर्व करवा चौथ इस महीने 27 अक्टूबर को मनाया जा रहा है। इस दिन शनिवार होगा। वहीं इसी दिन संकटी गणेश चतुर्थी होने से यह पर्व और भी शुभ हो जाएगा। तो आइए जानते हैं। इस दिन महिलाएं काले वस्त्र का प्रयोग ना करें। एकदम सफ़ेद साड़ी भी नहीं पहननी चाहिए। काला रंग सुहागिन महिलाओं के लिए अशुभ फलदायी होता है। सफ़ेद साड़ी भी शुभ पर्व पर सुहागिन स्त्रियां नहीं पहनती हैं। करवा चौथ वाले दिन कैंची का प्रयोग नहीं करना चाहिए। कपड़े मत काटें। अक्सर महिलाएं कपड़े काटने में कैंची का प्रयोग करती हैं। इस दिन भूल कर भी कैंची का प्रयोग नहीं करना चाहिए, बल्कि उसे कहीं छुपा के रख दे तो वही बेहतर है। सिलाई कढ़ाई भी करना वर्जित माना गया है करवा चौथ वाले दिन। व्रत के दौरान खाली समय को व्यतीत करने के लिए व्रत के दिन अक्सर महिलाएं सिलाई या कढ़ाई या स्वेटर बुनने का काम करती हैं। आज के दिन ये सभी कार्य प्रतिबंधित हैं करवा चौथ वाले दिन। इस दिन समय बिताने के लिए ताश के पत्ते भी नहीं खेलने चाहिए। जुआ तो कदापि नहीं खेलिए। अपने समय को संगीत और भजन में बिताएं। किसी की निंदा नहीं करें। किसी की चुगली या बुराई करने से व्रत का फल नहीं मिलता है। दूध, दही, चावल या उजला वस्त्र दान मत करें। करवा चौथ वाले दिन अपनों से बड़ों का निरादर नहीं करना चाहिए। पति के अलावा किसी का चिंतन किसी भी स्थिति में करवा चौथ वाले दिन नहीं करें। सुहाग की वस्तुएं कचड़े में मत फेंकें। श्रृंगार करते समय जो चूड़ियां टूट जाएं उनको बहते जल में प्रवाहित करें, ना कि उन्हें घर में रखें। इस दिन धूम्रपान नहीं करना चाहिए। किसी भी प्रकार का नशा व्रत के पुण्य का नाश कर देता है। तामसिक भोजन भी इस दिन कोशिश करें कि आप लोग नहीं खाएं। पति से प्यार से बात करें, कोई विवाद नहीं करें। यदि कोई विवाहित महिलाएं सभी नियमों के पालन से nirjal vrat भी रहती है और पति को डांटती या अपमान करती है तो उसका सारा व्रत बेकार हो जाता है। इस प्रकार करवा चौथ एक बहुत महत्वपूर्ण त्यौहार है। इस दिन का सदुपयोग करें। लाल या नारंगी, हरी, पीली साड़ी पहनें। पूरे दिन महिलाएं अपने में संगीत का आनंद लें। सोलह श्रृंगार करें। भगवान शिव और माता पार्वती का ध्यान करें। आपको अपने पति से काफ़ी आपको जो आशा है वह पूरी अवश्य ही होगी। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।